पसु बाड़े में अचानक आग लगने से एक गाई की जलकर हुई मौत वहीं एक बैस भी जली गटना बाड़ में सहर के बल्देव नगर की है जहाँ पर आज अभी थोड़ी देर पहले पसु बाड़े के अंदर आग लगने से एक गाई की जलकर मौत हो गई वहीं एक बैस जो है वो भी आग की लपेट में आने की वज़े से एक बैस जो है वो भी जली है वहीं पसु को चारा डालने आई मैला भी आग की लपेट में आई और गटना बाड़ में सहर के बल्देव नगर की है गटना की जानकारी मिलने पर फाइब बिर्गेट मोके पर पहुँची और आग पर काबू पाया तस्वीरे आप देख पा रहे हैं बाड़ में सहर के बल्देव नगर की है जहांपर बताया जा रहा है कि सोट सर्किट की वज़े से आग लगी है हालांकि आग की कटना की जानकारी मिलने पर फाइब बिर्गेट मोके पर पहुँची और आजपास के लोगों ने आग पर पानी डाल काबू पाया तस्वीरे आप देख पा रहे हैं बाड़ में सहर के बल्देव नगर बल्देव नगर की है जहाँ पर अचानक से आग लगने पर एक बैस भी जो है वो आग की लपेट में आ गई वही एक गाय की आग में जलकर मोत हो गई महिला अपने पसूओ को चारा डालने के लिए गई थी और इसी दर्मियान आग को देखकर जब आग में पसूओ को खोलने की वहां से पसूओ को निकालने की महिला ने कोशिश की तो उसी दर्मियान महिला भी आग की चपेट में आ गई गटनाबाड में सेर के बल्देव नगर की है जहां पर आग की चपेट में आने से एक महिला जो है वो भी आग की चपेट में आई है अपने पसुओं को चारा डालने के लिए गए ते और आग की चपेट में आ गई जैसे ही जानकारी मिली आग की तो आसपास के लोग तुरंट परबाव से मौके पर पहुँचे और वहाँ पर आग पर पांग डाल कर काभू पाया गया अब इस पूरी घटना को लेकर आग जनी को लेकर यहां के लोगों का क्या कहना है जरह आप आगे इस व्यूडियो में सुनिएगा राजिस्तान राइस से में आपका साथी उम्हेद वहराणी बहुत बहुत सुक्रियाद नहीं कले से अब लोगने झालो कैजा आग लागे कईयो तशोट में सुनिए लिगान अंताया दाल भीटेज अभल बेलका फोल्यूड नियुक्त मुद्ध अख अधिया में झाले माज प्र बाज़ वोद्ध एक अघया गडी आई दो बाढ बादमाई रखी अगा गडी आई पुडी महात लगो पूतर फ्रॉड पुजाएँ अडिका नंगेर के अंध्या बाला याच्छर के सामने नौली देजि द्वाय तो स्वारगी आई और सम्क्रांट के लिए गarson मैं कि तो दो पंदए के अंदर आग लगी है जिसमें मौजूदत आलालं में एक गाय जल गी है और भैंस अजली हो गई है और खुद मकान माली नवली दिवी भी गायल हो गी जिसे लिए आग की चपट में खोलते समय आग के अंदर आगी और उसके अंदर पशू बढ़े के अंदर कमरे के अंदर उनका वाजरी खल और पशू चारा वगरा जो भी खादी सामिदी थी पशू की वह विसाद में जल्क पाल करें ऐटार बाला तार विया चारा दलिया वाना रहे ते उसमें से कोई चिनगारी वट गया हुआतार वाजरी नुकसान हुआ होगा नुकसान तो काफी होगए आज आप देख लो गवर्मेंट डही रहे हैं चालीस अजार है तो गायल होगी अब बज्जावे तब मलिक देखने मलिक के उपर है बज्जावे तो अगया